नमस्कार मित्रों, मैं अमित स्वागत करता हूं आपका से आपके अपने चैनल पर। तो देखिए, आज का जो विषय है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आपने इस चीज़ को समझ लिया तो समझिए कि ये वीडियो आपके लिए मील का पत्थर साबित होगा, है ना। सीख-, सीखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले विशेष सूचना ये है कि अगर आपको हमारा पढ़ाया हुआ समझ में आता है तो आप हमसे पर्सनली, अ, ये व्हाट्सअप नंबर में कांटेक्ट करके सीख भी सकते हैं और साथ ही साथ हमारी एप्लीकेशन है उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें हमारे कुछ पेड, पेड कोर्स हैं, कुछ फ्री कोर्स हैं। तो देखिए आखिर होता क्या है, होता है कि ये राग अलग-अलग स्वर लगने के कारण अलग-अलग भाव प्रकट करते हैं, लेकिन ये जितने भी भाव प्रकट करें ये आते नौ रस के आधार पर, नौ रस के अंदर ही हैं। जैसे कोई राग करुण रस का है, कोई राग श्रृंगार रस का है, कोई राग रौद्र रस का है, कोई राग वीभत्स रस का है, कोई र-, भयानक रस का है, कोई अद्भुत रस का है। ये नौ रस जो होते हैं उन्हीं पर आधारित, माने जितना भी हमारा ये जो मूड होता है इसी मूड पर आधारित ये राग होते हैं। तो अब जब ये इधर उधर बिखरे हुए थे, क्योंकि अब कोई ज़्यादा हंसाता है, कोई ज़्यादा रुलाता है, कोई कम रुलाता है, कोई ज़्यादा रुला देता है, लेकिन ओवरऑल रुला, रुलाने वाले जितने भी राग हैं उन सब में एक जैसे ही स्वर लगते हैं ज़्यादातर। जैसे तीव्र माँ अगर ज़्यादा प्रयोग किया गया है जिन रागों में, तो उनमें ज़्यादातर, अ, थोड़ा गंभीरता भी रहती है और प्रेम भी रहता है। जैसे राग यमन हो गया, अब राग यमन में माँ तीव्र लगता है तो उसमें कैसा है, ऐसे गाने आपको खूब मिलेंगे उसमें कि कहीं पर जैसे हीरोइन रूठी हुई है और हीरो उसको मना रहा है, लेकिन हीरोइन जानबूझ के उससे रूठी भी हुई है, गंभीर भी है, लेकिन चाहती भी है कि मुझसे प्रेम करे, मुझे मनाए। तो ऐसे जैसे राग बिहाग हो गया, उसमें माँ तीव्र भी लगता है, तो उसमें भी ज़्यादातर गाने ऐसे ही बनते हैं, रूठने मनाने वाले थोड़े गंभीर भी होते हैं और प्रेम भी होते हैं थोड़ा सा, है ना। तो उसी आधार पर ये सारे के सारे राग बनते हैं। जैसे रे कोमल हो गया तो थोड़ा सा गंभीरपन आ जाता है माहौल में, है ना। जैसे जितनी बार जहाँ पर गा कोमल आ गया, ये समझिए ज़्यादातर वहाँ पर रोने धोने वाला सिस्टम ज़्यादा रहेगा। तो ऐसे हर एक स्वर का अपना अपना इफेक्ट है। लेकिन ऐसे ही क्या होता है कि चाहे वो जितना भी ज़्यादा राग क्यों ना हो, जबकि दस थाट होते हैं और एक ही थाट से चार सौ चौरासी राग बन जाते हैं। तो वो तो दस थाट वो भी अभी हुए जब इनको लिपिबद्ध किया गया। पहले तो ये बत्तीस थाट थे उत्तर भारतीय संगीत में, और दक्षिण भारतीय संगीत में तो बहत्तर थाट हैं। तो और एक ही थाट से जो है चार सौ चौरासी राग बन जाते हैं। तो मतलब कई राग है, आप ये समझिए कि कम से कम जो है ढाई तीन हज़ार चार हज़ार राग तो लगभग हैं जिनकी अभी मतलब उत्तर भारतीय संगीत में, फिर जिनको कट कट करके मुश्किल से सौ डेढ़ सौ राग ही ऐसे होंगे जो प्रचलन में हैं अभी। लेकिन थाटों की ज़रूरत तब पड़ी तो माने एक जैसे स्वर अगर किसी राग में लगे रहेंगे तो कहीं ना कहीं वो एक जैसा ही माहौल क्रिएट करेंगे। बस ये होगा कि कोई थोड़ा करेगा, कोई कम करेगा, कोई ज़्यादा करेगा, है ना। तो इस हिसाब से उन थाटों को क्या किया, क्या कर दिया गया कि फोल्डर बना दिए गए कि भाई जितने भी रोने धोने वाले मतलब एक जैसे स्वरों वाले राग हैं उनको एक फोल्डर बना दिया जाए और उन फोल्डरों को दिया गया थाट का नाम ना, उन सारे रागों को थाट का नाम दिया गया है। जैसे जितने भी माँ तीव्र लगने वाले राग हैं वो कल्याण में आ गए, जितने भी जितने भी राग शुद्ध स्वरों वाले राग हैं वो बिलावल थाट में आ गए, जितने रागों में कोमल नी लगता है कोमल तो वो आपका खमाज में आ गया, जितने रागों में गा और नी कोमल लगता है वो काफ़ी में आ गए, जितने रागों में रेगा धानी कोमल लगता है वो भैरवी थाट में आ गए। और कहीं कहीं पर कुछ राग जो हैं कि वो अपने थाट से अन्यत्र भी जाते हैं, अपने नियम भी तोड़ देते हैं, है ना। तो मतलब मिक्सअप करके लेकिन एक जैसे स्वर जिन जिन रागों में थे उनको एक फोल्डर में अलग कर दिया गया। तो ऐसे करके दस फोल्डर बना दिए गए। तो अब आप सोचिए कि अगर आपने एक भी थाट अगर क्लियर कर दिया बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त तरीके से, meend में, gamak में, इन ज़बरदस्त तरीके से सरगमों को अलग अलग छः छः सौ बी पी एम, बारह बारह सौ बी पी एम में जब आप सरगमें बजाएंगे, इतना फ्लुएंटली आपकी उंगलियां चलने लग जाएंगी, इतना ज़्यादा जब आप किसी थाट का रियाज करेंगे तो उससे बनने वाले चार सौ चौरासी रागों में भी आपकी कहीं ना कहीं कमांड हो जाती है और बहुत हद तक हो जाती है। जब आप उस उससे रिलेटेड थाट में ही जब रियाज कर देते हैं तो ये समझिए आप एक सौ चार सौ चौरासी रागों को एक साथ रियाज कर रहे हैं। तो ये बेसिक चीज़ें होती है और इनको बहुत ज़्यादा रियाज करना पड़ता है, इसी में समय लगता है, बाकी राग वगैरह में इतना समय नहीं लगता है। और अगर राग सीखने की बात रही तो ये सिर्फ अगर आप दस थाटों के दस राग सीख लें तो इसी से आपको इससे निकलने वाले जितने भी चार सौ चौरासी राग हैं कहीं ना कहीं उन सब पर कुछ ना कुछ कमांड हो जाएगी। तो ज़्यादा नहीं, अगर आप अपने पूरे जीवन में एक थाट के अगर चार चार राग भी करते हैं, एक एक थाट के चार चार राग, माने कि दस चौको चालीस, चालीस पचास रागों पर भी अगर आपने बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम किया, और करने वाले तो ऐसे भी हैं कि जो सिर्फ सारे जीवन भर एक ही राग करते हैं कि मैंने तो यही करना है, मुझे इसी पर कमांड करनी है। माने किसी भी राग को जितना भी ज़्यादा टाइम देंगे वो उतना ज़्यादा निखरता जाएगा, चाहे आप उसको अस्सी साल बजाइए उसमें भी बेहतर होता जाएगा। लेकिन दिक्कत क्या आती है कि हम इन सारी चीज़ों को इग्नोर करके और डायरेक्ट हम राग वगैरह पे बजाने लग जाते हैं, जो कि वो भी गलत नहीं है, लेकिन पहले हमें बेसिक का रियाज करना चाहिए, है ना। अब ये थाटों को कैसे बजाया जाता है इस पर हमारी एक वीडियो है, उनको खूब रियाज कीजिए और gamak के साथ रियाज कीजिए, सरगमों को meend के साथ रियाज कीजिए। जैसे उदाहरण के लिए पहला आपके पास बिलावल थाट है, तो बिलावल में सभी स्वर शुद्ध बजते हैं, तो सारी सरगमों को शुद्ध में आप जो है कि बजाते ही हैं, उनमें फिर धीरे धीरे meend का रियाज कीजिए, फिर धीरे धीरे gamak का रियाज कीजिए, वो मजबूत हो जाएगा। रिदम के साथ कीजिए तो मजबूत हो जाएगा। फिर दूसरा थाट है, जैसे उदाहरण के लिए खमाज ही ले लीजिए आप, तो खमाज में नी कोमल है तो सारी सरगमों को अब नी कोमल बदल दीजिए, बाकी सभी स्वर शुद्ध, सिर्फ नी कोमल, शुद्ध नी हट जाएगा।
तो अगर इस हिसाब से आप रियाज करेंगे तो मुश्किल से आपका जो है कि तीन चार साल में बहुत ज़बरदस्त लेवल तक आप पहुँच जाएँगे, है ना। तो एक एक हिसाब से जो है कि थाटों का रियाज आप ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, किया कीजिए। जितना ज़्यादा थाटों का रियाज करेंगे उतना ज़्यादा आप आगे रहेंगे। और ये वैसा ही होगा। देखिए, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो पहले दिन से ही गाना बजाना शुरू कर देते हैं, तो गाने बजाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप गाने पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और जड़ पर नहीं कर रहे हैं रियाज, तो आप लगा लीजिए आप मुश्किल से दो साल में पचास या सौ गाने ही बजा पाएंगे मुश्किल से। इतने भी हम बहुत ज़्यादा कह रहे हैं, क्योंकि एक ही गाने को अगर आपने अच्छे से रियाज करना है तो तीन महीने लग जाते हैं शुरुआत में। शुरुआत में एक ही गाने को अगर आपने ठीक ढंग से डिटेल से कण meend अगर आपने सुन सुन करके ही बजाना है तब तब भी उसमें तीन चार महीने लग जाते हैं। तो एक साल में आप लगाइए मुश्किल से आप जो है कि चार पांच गाने ही बजा पाएंगे। तो दो साल में भी लगभग यही मान के चलिए दस बारह गाने। तो इतने गानों के लिए आप दो साल जहाँ बर्बाद कर रहे हैं, उससे बढ़िया ये है कि जड़ में काम कीजिए, फूक में काम कीजिए। एक साथ हज़ारों गानों में आपकी फूक बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी। सरगम में काम कीजिए, एक साथ हज़ारों गानों में आपकी सरगम बहुत ज़बरदस्त चलेगी, आपकी उंगलियों में बहुत पावरफुल कंट्रोल रहेगा। meend का रियाज कीजिए, हज़ारों गानों में आपको जहाँ पर meend की ज़रूरत होगी वहाँ पर लगेगी। gamak का रियाज कीजिए, हज़ारों गाने हज़ारों रागों में जहाँ पर आपको ज़रूरत होगी, जितनी ज़रूरत होगी उतना ही आपकी उंगलियाँ काम करेंगी, उतना ही आपका दिमाग काम करेगा। तो जड़ में अगर एक बार काम कर लिया तो वही है कि एक विद्यार्थी है जो पहले दिन से ही गाना बजाने की कोशिश कर रहा है या छः महीने में ही गाने बजाने की कोशिश कर रहे हैं, जड़ पे काम नहीं कर रहे, टाइम नहीं दे रहे, तो दो साल में कितना जाएंगे, मुश्किल से दस बारह गाने। और एक विद्यार्थी है जिसने सिर्फ दो साल तक कुछ भी नहीं बजाया, बेस का रियाज किया, लेकिन हाँ गलत रियाज नहीं होना चाहिए। बेस अगर गड़बड़ हो गया तो ये समझिए फिर आगे जा कर के आप फंसने वाले हैं, फिर आपके दो साल की जगह बीस साल ख़राब हो सकते हैं। तो सही रियाज करना है। तो जैसे अब दूसरे विद्यार्थी हैं, उन्होंने दो साल तक कुछ भी नहीं बजाया, लेकिन अपना बेस मजबूत किया, और जब वो तीसरे साल में मैदान में उतरेंगे तो वो काफ़ी कुछ कर लेंगे। ये समझिए कि वो एक साथ कई हज़ारों गानों को बजा सकते हैं। तो भले इसमें टाइम लगता है, जितना ज़्यादा आपको परफेक्शन चाहिए उतना ज़्यादा आपको टाइम लगेगा।